नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो बहुत बेहतरीन टॉपिक पे होने वाला है। आज का जो ये वीडियो है ये है अपने रूम को बदले स्मार्ट क्लास में। यदि आप भी एक रूम में रह रहे हैं और सोच रहे हैं ऑनलाइन पढ़ाने के लिए, ठीक है, तो कैसे आप एक रूम को स्मार्ट क्लास में बदल सकते हैं और एक क्लिक में लाइव आ सकते हैं, एक क्लिक में रिकॉर्डिंग वीडियो बनाना शुरू कर सकते हैं। कई सारे टीचर सरकारी भी काम करते हैं, सरकारी मतलब सरकार की तरफ से काम करते हैं, टीचर्स होते हैं या अलग अलग फील्ड में काम करते हैं। वो भी सोचते हैं मेरे पास 4 घंटा 5 घंटा है, हमको पढ़ाना है, तो वो भी पढ़ा सकते हैं। कई सारे टीचर्स जो है ऑफलाइन पढ़ाते हैं, फिर सोचते हैं अपना रूम को ही बदल दे, जिससे कि ऑफलाइन की क्लास तो चल ही रहा है, ऑनलाइन अपना रूम में ही हो जाए। तो आपको दिखाने वाले हैं एक क्लिक में। ऐसा नहीं किसी को रहना चाहिए, आप टेक्नीशियन जानते ही नहीं है, मतलब आपको टेक्निकल नॉलेज 0% है। क्या है आपका टेक्निकल नॉलेज जो है 0% है। ये सारा चीज़ आप सिर्फ एक रिमोट के बदौलत कर सकते हैं। अभी देखिए जैसे ही ये है, ये क्या है, एक छोटा सा रूम है और कमरा की यदि साइज बता दे आपको, ये कमरा का साइज है 12 बाय 10, ठीक है। ये क्या है 12 बाय 10, 10 बाय 10 से मिनिमम रहना चाहिए आपका, ठीक है। और 8 बाय 10 भी मिनिमम रहेगा तो उसे भी काम चलेगा, लेकिन 10 बाय 10 यदि मिनिमम रहेगा तो आप सारा चीज़ को कर सकते हैं। देखिए आपको हम थोड़ा सा रूम टूर करवा देते हैं कैमरा से ही, ठीक है। इस टाइप से आप लोग देख रहे हैं, ये चारों तरफ आपको घुमा के दिखा रहे हैं, ठीक है। इस टाइप से आप लोग देख रहे हैं, ये क्या है, ये चारों तरफ से आप लोग रूम देख रहे हैं, ठीक है। ये जो है पूरा फुल सेटअप सब कुछ लगा हुआ है, ठीक है। और जैसे ही फिर वन बटन पर प्रेस करेंगे अपने आप जगह पे आ जाएगा। तो मतलब ये जो सारा आप लोग स्टूडियो देख रहे हैं एक रूम में, ठीक है, ये आप देखिए एक जो रूम में आप लोग देख रहे हैं पूरा स्टूडियो को, ठीक है। इस टाइप से पूरा स्टूडियो को आप पूरा देख लीजिए, रूम को इस टाइप से आप लोग देख रहे होंगे, ठीक है। किसी का जरूरत नहीं पड़ता है, चारों तरफ से आप लोग देख लीजिए घूम के। इसमें क्या है, सिर्फ आप एक रिमोट की मदद, सिर्फ इस रिमोट की मदद से सारा काम को आप लोग कर सकते हैं। मेरा नाम है गंधर्वक्स और हम हैं Creators Mind टीम से। हम लोग टीचर्स को कई साल से स्मार्ट क्लास सेटअप करके दे रहे हैं, हम लोग टीचर्स को कई साल से ऐप बना के दे रहे हैं, वेबसाइट बना के दे रहे हैं। मतलब एक टीचर्स को जो भी प्रॉब्लम होता है हम लोग सारा चीज़ प्रोवाइड करते हैं। तो आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं हमसे 99, इस नंबर को आप लोग क्या कर लीजिए, सेव कर लीजिए अपने मोबाइल में, 9973725719। कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप हमें इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। और सेव किस नाम से करना है सर, जो कंपनी का नाम है क्रिएटर्स, क्या नाम से करना है, Creators Mind. एक मिनट आप लोग देख लीजिए कंपनी के नाम क्या है, Creators Mind. इसी नाम से आपको क्या करना है, इस नंबर को सेव कर लेना है। कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप हमसे बेझिझक हमेशा पूछ सकते हैं, ठीक है, जिससे कि आपको आगे चलकर कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आए, ठीक है। तो हम लोग का टॉपिक क्या है, हम लोग का टॉपिक है स्मार्ट क्लास सेटअप करना है और एक रूम में करना है। आप करने का कोचिंग में भी कर सकते हैं, लेकिन ये जो वीडियो है रूम के ऊपर है। तो इसमें मेनली देखिए 5 चीज़ों का जरूरत होता है सर। कितना, 5 चीज़ों का जरूरत होता है। पहला चीज़ है जो कि आपका है एक digital board, जिसका कि नाम smart board भी है, digital board भी है और इंटरेक्टिव फ्लैट पैनल भी है, और लोग पैनल भी बोलते हैं उसको। तो इस टाइप से digital board आपको चाहिए। एक चाहिए पीसी या लैपटॉप, पीसी मतलब एक कंप्यूटर चाहिए या एक लैपटॉप आपके पास है तो वो भी चाहिए, या आप खरीद सकते हैं। तो पीसी या लैपटॉप कोई दोनों में से एक चीज़ चाहिए। तीसरा क्या चाहिए, एक माइक्रोफोन चाहिए, एक माइक चाहिए, जिससे कि आप वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं, आप अपने आवाज़ को, आप अपने वॉइस को यूजर्स तक पहुंचा सकते हैं, स्टूडेंट तक पहुंचा सकते हैं।
तीसरा के बाद चौथा हम लोग आते हैं, चौथा लाइट सेटअप चाहिए। एक लाइट सेटअप चाहिए जिससे कि ये चकाचौंध रोशनी आपके सामने आ सके और आप ये जितना भी चीज़ों को लिख रहे हैं ये स्टूडेंट तक पहुंचा सके, ठीक है। और पांचवा सबसे महत्वपूर्ण भूमिका जो आता है कैमरा, जो कि सारा चीज़ों को कैप्चर करके स्टूडेंट तक पहुंचाने का काम करता है। तो ये पांच चीज मुख्य रूप से आपको चाहिए ही चाहिए, ठीक है। दूसरा क्या है, यदि आपके पास उतना बजट नहीं है, ठीक है, उतना बजट आपके पास नहीं है, हम सारा चीज़ बताएंगे कौन सा बोर्ड लेना चाहिए, कितना रुपया में मिलता है, कैमरा कितना में मिलता है, माइक कितना मिलता है, कौन सा माइक बेस्ट होता है, सारा वीडियो में बने रहिए आप लोग दोस्त, ठीक है। तो इसलिए अब देखिए, जिसके पास बजट नहीं है वो तीन चीज़ों से शुरू कर सकता है। एक अपना मोबाइल फ़ोन से, दूसरा एक digital board चाहिए, ठीक है, माइक चाहिए, और आपका क्या चाहिए, लाइटिंग सेटअप चाहिए। Digital board, माइक और लाइटिंग सेटअप, मात्र तीन चीज़ों, मोबाइल तो सबके पास रहता है, ये तीन चीज़ों से भी काम को शुरू कर सकते हैं। लेकिन आप एक सोच रहे हैं एक क्लिक में सारा काम हो, तो उसके लिए ये पांचों चीज़ों का ज़रूरत आपके पास होने वाला है। अब हम लोग पहला पॉइंट पे चलते हैं। पहला पॉइंट हम लोग लिए हैं digital board. इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं आप, ठीक है, कितना रुपया में देता है, कौन सा लेना चाहिए, कैसे कैसे क्या होता है, ठीक है, इसके बारे में हम लोग समझ लें। अब देखिए digital board की यदि बात की जाए, ठीक है, digital board की यदि बात की जाए तो इसमें हम लोग सबसे पहला नंबर पे देखते हैं इसका कंपनी, कौन सा कंपनी का लेना चाहिए। तो अभी मार्केट में बहुत सारा नाम आ गया है, आपको भी पता नहीं होगा, हम लोग को भी पता नहीं रहता है कितना कंपनी आ गया है, डेली बन रहा है, ठीक है। तो मार्केट में अनगिनत कंपनी है, ठीक है, लेकिन 4 से 5 कंपनी क्या है, 4 से 5 कंपनी बेहतर है। बेहतर मतलब सर्विस बेहतर है, सब कुछ अच्छा है, उसका सामान अच्छा है, सामान मतलब ये जो भी प्रोडक्ट आपको दिया जा रहा है वो बेहतर है। इसलिए कौन सा 4 से 5 बेहतर है, आप हमें कॉल कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर मिल जाएगा, पूरी जानकारी उसमें बताया जाएगा आपको। दूसरा नंबर में आता है कौन सा साइज का ले, तो साइज बार बार वीडियो में बता चुके हैं। एक आता है 55, 65, ठीक है, क्या आता है एक बार लिख देते हैं आपको। एक आता है आपका 55 इंच, ठीक है, दूसरा आपका आता है 65 इंच, ठीक है, तीसरा आपका आता है 75 इंच और चौथा आपका आता है 86 इंच। आने का 98 भी आता है, लेकिन लोग यही सब लेते हैं, ठीक है। मेनली जो यदि बात की जाए तो ज़्यादा टीचर्स जो होते हैं वो आपका 75 इंच लेते हैं। क्या लेते हैं, 75 इंच लेते हैं। तो ये आपका हो गया साइज, ठीक है। अब इसी पे क्या किया जाता है, चौथा तीसरा यदि पॉइंट आए तो वेंडर किससे लेना चाहिए, ठीक है। तो इसमें भी हम लोग दो चीज़ों को लिखते हैं, ठीक है, किन लोगों से लेना चाहिए, जैसे आप हमसे क्यों लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तीन चीज़ों को इसमें जानना पड़ेगा आपको। सबसे पहले उनका देख लीजिए, सबसे पहले क्या चीज़, रिव्यू के बारे में चेक कर दीजिए, ठीक है, रिव्यू कैसा है। जैसे सपोज that हम लोग कई सारे टीचर्स को पहले लगा चुके हैं, क्योंकि हम लोग 2019 से काम करते आ रहे हैं। कब से, 2019 से हम लोग काम करते आ रहे हैं, कई सारे टीचर्स को हम लोग लगा चुके हैं, तो हम लोग के पास रिव्यू है, तो वो रिव्यू देख सकते हैं किस टाइप से क्या है, ठीक है। दूसरा बात, रिव्यू के बाद आपको क्या चीज़ के देखना है, सबसे पहले हम लोग रिव्यू को देखेंगे। दूसरा उसका देख लेना है आपका ऑफिस, ठीक है, क्या देख लेना है, ऑफिस के बारे में, ठीक है, ऑफिस को देख लीजिए। और तीसरा पॉइंट पे यदि हम लोग बात की जाए पहला रिव्यू, दूसरा ऑफिस और तीसरा पॉइंट की यदि हम लोग बात करें तो ये आपको देख लेना है, उसका जो है सबसे पहले रिव्यू देख लेना है सबसे पहले, उसके बाद ऑफिस और उसका टीम कैसा है, टीम देख सकते हैं, ठीक है, ये चीज़ के बारे में, या इसको हम लोग एक्सपीरियंस भी बोल सकते हैं, उनके पास एक्सपीरियंस कितना है, ठीक है। तीसरा चीज़ क्या है, एक्सपीरियंस कितना। एक्सपीरियंस मतलब सपोज हम लोग 2019 से लगा रहे हैं, कई सारे टीचर्स हमें कॉल करते हैं, सर दूसरा लोग से digital board लिए वो चलाना के लिए सिखा ही नहीं रहे हैं, उसको सिर्फ बेचना है, आपको बेच के दे देंगे, ठीक है। कई सारे लोग हमें ये भी कहते हैं सर digital board लगा लिए लेकिन टेढ़ा लगा के चला गया। तो अब बताइए वो बेचारा 1 साल का मेहनत, 2 साल का मेहनत, कई सारे टीचर्स लोन लेके digital board खरीदते हैं और टेढ़ा लगा के चले गया। अब टेंशन में ना ऑफलाइन अच्छा से पढ़ा रहे हैं ना ऑनलाइन अच्छा से कर पा रहे हैं, चारों तरफ से टेंशन ही है, ठीक है। इसलिए छोटे छोटे चीज़ों को आपको समझना चाहिए। जो एक्सपीरियंस रहेगा, जिनके पास टीम रहेगा, उसको कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। तो वेंडर को कम से कम ये चीज़ आपको देखना है। तीसरा के बाद हम लोग आते हैं चौथा पर, प्राइस, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट जो होता है, ये सब चीज़ों को आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक है, कॉपी में लिख लीजिएगा, यदि नहीं लिखे हैं तो आप पीछे करके वीडियो को देख के लिख लीजिएगा, क्योंकि आप लोग को ये सब जरूरी आएगा, ठीक है। प्राइस अब देखिएगा आता है 55 इंच, 55 इंच का यदि आता है तो इसको हम लोग बोलते हैं 80K से शुरू हो जाता है, ठीक है। ये प्राइस जो है तीनों चीज़ पर डिपेंड करता है, कंपनी के ऊपर, कौन सा कंपनी का ले रहे हैं, किस लोगों से ले रहे हैं, वेंडर जो बताया था आपको वेंडर के ऊपर और साइज के ऊपर। तो 55 इंच का लगभग 80,000 से शुरू हो जाता है। फिर आता है आपका अगला साइज जो आता है 65 इंच आता है। इसका यदि शुरुआत की बात की जाए 65 इंच का, तो ये आपका 1 लाख रुपया से स्टार्ट हो जाता है। फिर यदि 65 के बाद बताया जाए अगला साइज, ये है 75 इंच, ये आपका लगभग 1,30,000 1,35,000 स्टार्ट हो जाता है। डिपेंड करता है कौन सा ब्रांड का ले रहे हैं, ठीक है। कई सारे वीडियो हम लोग 1,30,000 ही बताए हैं और कई सारे वीडियो हम लोग 1,35,000 बनाए हैं, तो इसमें कंफ्यूजन नहीं होना। जो ब्रांड का पूछिएगा आप कॉल करके ना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, कॉल करके जिस ब्रांड का आप पूछिएगा उसी ब्रांड का आपको क्या बताया जाएगा, प्राइस बताया जाएगा, ठीक है। अब देखिए 75 के बाद अगला आता है आपका 86 इंच, जो कि आपका स्टार्ट हो जाता है 2,10,000 रुपया से लगभग स्टार्ट हो जाता है। तो ये मुख्यतः क्या है, 2-3 साइज का digital board जो है ये जो अभी आ रहा है, साइज की बात की जाए, आने का 98 इंच का भी आता है, 108 का भी आता है, लोग इतना जो है साइज का लेते हैं। तो digital board का आपको यदि पता चल गया हो, यदि हमको 65 इंच का लेना है तो 1 लाख कम से कम आपके जेब में रहना चाहिए, ठीक है। 75 इंच का लेना है तो 1,35,000 आपके जेब में रहना चाहिए। अब हम लोग चलते हैं अगला ऊपर, अगला पॉइंट है आपका कैमरा। क्या पॉइंट है आपका? कैमरा। तो कौन सा कैमरा आपके पास रहना चाहिए, ये चीज़ है। तो अभी जो दिखाया है दोस्त, ये कैमरा है 4K PTZ camera, ठीक है। पेन टिल्ट एंड जूम, इसको क्या बोलते हैं, PTZ, pan tilt and zoom, तो इसको बोलते हैं PTZ camera. तो ये कैमरा आपका दो तरह का आ गया, एक आप जानते हैं DSLR camera, ठीक है, और बहुत दिनों से सुनते आ रहे होंगे, कैमकॉर्डर वगैरह भी है, और दूसरा आपका क्या आ गया, PTZ camera. तो यदि आप एक टीचर्स हैं, आप सोच रहे हैं अपना रूम को ही एक स्टूडियो में तब्दील करने के लिए, बदलने के लिए, तो सबसे बेस्ट आपका रहेगा PTZ camera.
ये लगभग जो है कैमरा 75,000 70,000 से स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। डिपेंड करता है कंपनी के ऊपर, 1 लाख में भी मिलता है, 1,05,000 तक में भी मिलता है, ठीक है। तो ये आपका हो गया क्या, PTZ camera. तो DSLR और PTZ remote control camera को हम लोग क्या बोलते हैं, PTZ। DSLR जो कि शादी विवाह में आप लोग देखते होंगे, कैमकॉर्डर वगैरह भी है, उसमें भी है बहुत सारा चीज़ें, ठीक है। तो वो चीज़ आप लोग कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो हम लोग पहला समझे digital board के बारे में, फिर समझे कैमरा के बारे में। अब हम लोग चलते हैं माइक्रोफोन के बारे में समझे, माइक के बारे में, ठीक है। अब आपको हम लोग माइक के बारे में समझा देते हैं। माइक में भी दो तरह से आ रहा है, एक आता है आपका वायर वाला, क्या है, वायर वाला, एक क्या आपका वायरलेस माइक है, एक क्या है आपका वायरलेस माइक है। तो दो तरह का मेनली क्या आ रहा है आपका, ये आ रहा है क्या चीज, माइक। ये देखिए ये क्या है, वायर वाला माइक है, ये कम रुपया में आता है। तो वायर वाला माइक की यदि दोस्त बात की जाए तो ये आपका 1000 रुपया से शुरू हो जाता है, 1000 रुपया से शुरू हो जाता है। लेकिन वायरलेस की बात की जाए तो ये 5K से शुरू हो जाता है। अब कई सारे टीचर्स महंगा महंगा माइक को यूज करते हैं, 40,000 50,000 तक का माइक ही आता है, ठीक है। लेकिन शुरू होने का 5,000 से आप अच्छा पढ़ा सकते हैं, कर सकते हैं, इसमें कहीं भी कोई कठिनाई नहीं है। तो ये सब प्राइस आप लोग लिखते रहिए, तो आप लास्ट में जो इंक्लूड कर सकते हैं टोटल कितना लग रहा है, ठीक है। तो हम लोग समझे किसके बारे में, digital board, कैमरा, माइक। अब हम लोग समझते हैं लाइटिंग सेटअप, ठीक है। अब हम लोग समझते हैं लाइट सेटअप के बारे में। तो लाइट सेटअप में भी दोस्त दो तरह का आता है, एक हो गया आपका प्रो वाला, एक आपका क्या हो गया बेसिक, ठीक है, एक आपका हो गया बेसिक लाइट सेटअप, एक आपका हो गया प्रो वाला लाइट सेटअप, ठीक है, प्रो वाला। तो दो तरह का लाइट सेटअप आता है। बेसिक क्या होता है, बेसिक में आता है 10 ट्यूबलाइट, क्या है, 10 जो है आपको ट्यूबलाइट लगा देना है, 10 ट्यूबलाइट लगा देना है, ठीक है। तो इसका टोटल प्राइस जो है लगभग 6000 रुपया पड़ता है, आपका सारा काम इसमें हो जाता है। कितना, 6000 रुपया। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं लाइटिंग सेटअप आप लोग को दिखा देते हैं, ऊपर आप लोग चेक कीजिए एक बार। इस टाइप से आपको पैरेलल बोर्ड से पैरेलल लगा लेना है, इसको बोलते हैं, ये बेसिक हो गया आपको। प्रो वाला यदि लाइट सेटअप लेना है आपको तो देखते होंगे बहुत सारा जो मॉल वगैरह में जाते होंगे चाहे कोचिंग क्लासेस में जाते होंगे तो ऊपर में 2x2 का पैनल लगा हुआ रहता है, ठीक है। तो उसमें क्या है, ये आपका 2 फीट लंबा 2 फीट चौड़ा होता है, ये लगभग 2000 रुपया पर पीस आता है, 1700 का भी 1800 का भी 2000 लगभग मान के चलिए। ये आपको 9 पीस लगाना पड़ेगा, इसलिए लगभग 20 के इसमें खर्च आता है। तो लाइटिंग सेटअप के बारे में भी आप लोग समझ गए होंगे। लाइटिंग सेटअप के बाद आता है पीसी, ठीक है, या लैपटॉप आपको बताए थे, क्या बताए थे, पीसी या लैपटॉप बताए थे। अब देखिए पीसी या लैपटॉप की यदि बात की जाए तो आपके पास यदि कंप्यूटर है तो उससे भी काम कर सकते हैं, या लैपटॉप है तो उससे भी काम कर सकते हैं। यदि लेने का विचार में है तो आप कंप्यूटर लीजिए, ठीक है, जिससे हैवी काम आप लोग कर सकते हैं, एडिटिंग वगैरह भी कर सकते हैं। और यदि कुछ ऐसा भी सोच रहे हैं मतलब लैपटॉप लेते हैं तो कहीं और का काम हो जाए, यदि आपका कहीं और का काम हो रहा है तो लैपटॉप ले सकते हैं, लेकिन मेरा ज़्यादा ओपिनियन क्या रहेगा, पीसी लीजिए। अब देखिए इसका कॉन्फ़िगरेशन आता है, प्रोसेसर पीसी में आता है, क्या आता है, प्रोसेसर आता है। तो प्रोसेसर आपको ले लेना है i5 minimum, ठीक है। उसके बाद देखिए एक आता है जनरेशन, कितना जनरेशन का लेना चाहते हैं, तो मिनिमम ले लेना है आपको 11th generation, ठीक है। उसके बाद जनरेशन के बाद आता है रैम, कितना जीबी रैम रहना चाहिए, तो कम से कम 8 जीबी आपका रैम रहना चाहिए। फिर आपका आता है रोम, ठीक है, जिसको कि इंटरनल मेमोरी बोल सकते हैं। मेमोरी जो होता है ये 256 जीबी क्या रहना चाहिए, SSD रहना चाहिए। और 1 TB क्या रहना चाहिए, हार्ड डिस्क। जो आप जो वीडियो बनाइए HHD, ठीक है, 256 GB क्या रहना चाहिए, SSD, और 1 TB क्या रहना चाहिए, HHD। और कोई भी प्रॉब्लम आता है तो कॉल कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया गया है, समझ गए। तो ये क्या है, रैम हो गया, रोम हो गया। रोम क्या है, 256 GB SSD, 1 TB hard disk. 1 TB इसलिए बोल रहे हैं, जो वीडियो वगैरह जब बनाइएगा तो तुरंत डिलीट नहीं करना है ना, उसमें 100-200 वीडियो रह सके ऐसा करना है, ठीक है। तो हो गया आपका processor i5 generation 11th, RAM ROM के बारे में आप लोग समझ गए। यदि आपको एडिटिंग वगैरह करना है तो 2 GB का ग्राफिक कार्ड भी लगवा लीजिएगा। तो ये चीज़ है, ये इस टाइप से आपको मतलब लेना है। तो ये टोटल क्या हो गया, अपने रूम को आप लोग तब्दील किस में कर दिए, एक स्मार्ट क्लास में अपने रूम को आप तब्दील कर दिए। तो आपको कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आता है, कभी भी कुछ भी पूछना है तो आप हमें पूछ सकते हैं। आप ये नंबर आप लोग क्या कर लीजिए, नोट कर लीजिए, 9973725719। इस नंबर को आप लोग क्या कर देना है, नोट कर देना है। और आपको लिख लेना है Creators Mind. किस नाम से आपको सेव कर देना है, इस नंबर को Creators Mind के नाम से सेव कर देना है। कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आता है, आपको स्मार्ट क्लास लेना है, आपको ऐप बनवाना हो, वेबसाइट बनवाना हो, आप एक टीचर हैं जो ऑफलाइन पढ़ा रहे हैं और ऑनलाइन आना चाहते हैं, तो सारा जानकारी आप सभी को इस नंबर पर दिया जाएगा। आशा करते हैं यह वीडियो आप सभी को बेहतरीन लगा होगा।